शोले फिल्म का डायलॉग आपने जरूर सुना होगा, जब गब्बर सिंह अपने गुर्गों से कहता है कि 50-50 कोस दूर जब बच्चा रोता है तो मां कहती है सो जा, नहीं तो गब्बर आ जाएगा। अब वो गब्बर सिंह तो गुंडा था, लेकिन Bengal में कहानी ऐसी ही है दोस्तों, मगर गुंडों में खौफ भर गया है। जी हां, कहानी उल्टी है यहां पर। मोदी नाम का असर क्या होता है ये आपको Bengal सरकार की हरकतों से नजर आएगा। जमाना बदल गया है, मोदी है तो मुमकिन है। PMModi की Bengal में दोस्तों कई रैलियां होने वाली है, andeshkhali में भी। लेकिन आज Bengal पहुंचने से पहले ही Bengal में गजब का खेला हो गया। जिस andeshkhali के गुंडे shahjahansheikh को Bengalpolice पकड़ नहीं पा रही थी, वो अचानक से उसे गिरफ्तार कर लेती है। आप सोचिए, मगर इस गिरफ्तारी के खेल को समझना हो तो आपको टू विंडो में दो वीडियो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा दोस्तों, देखना पड़ेगा। जब उत्तर प्रदेश में अतीक अहमद जैसे माफिया को पुलिस गिरफ्तार करके अदालत लाती है तो उसकी चाल क्या होती है, और जब shahjahansheikh Bengalpolice की गिरफ्त में होता है तो उसकी चाल क्या होती है। बड़े ध्यान से देखिए, समझ में आ जाएगा दोस्तों कि कानून का राज क्या होता है। अब हो सकता है कि इसमें कुछ कंफ्यूजन हो, क्यों? क्योंकि कुछ लोग सांप्रदायिकता का भी चश्मा लगा सकते हैं, एक ही तरह के नाम। मगर चलिए आपको दूसरी तस्वीर दिखाता हूं, यह भी टू विंडो में है। जब विकास दुबे पुलिस की गिरफ्त में होता है, उत्तर प्रदेश पुलिस की गिरफ्त में, तब उसकी चाल क्या होती है, और जब shahjahansheikh Bengalpolice की गिरफ्त में होता है तब क्या होता है। अब तो आप समझ गए होंगे ना कि कानून का राज क्या होता है। shahjahansheikh को तो लग रहा है कि उसी ने पुलिस को हिरासत में ले लिया है, यही तो सोशल मीडिया पर चल रहा है ना। मगर दोस्तों, ममता सरकार की मुसीबत अभी और बढ़ने वाली है, क्योंकि shahjahansheikh का नाम सुनते ही कोलकाता हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस एकदम से भड़क उठे और उन्होंने जो कुछ कहा वो आज आपको सुनना चाहिए। मैं आपको सुनाऊंगा, मगर इतना समझ लीजिए कि andeshkhali ममता सरकार के लिए एक नासूर बनने वाला है, जो लोकसभा चुनाव में पूरी पार्टी को डस जाएगा। और आज के वीडियो में दोस्तों इसी को डिकोड करूंगा।
साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। ममता सरकार के करीबी शाहजहां शेख पर हाईकोर्ट की सख्ती की चर्चा तो मैं करूंगा, लेकिन पहले यह समझ लीजिए कि केरल और तमिलनाडु के दो दिनों के दौरे के बाद प्रधानमंत्री सीधे पश्चिम बंगाल पहुंच चुके हैं। उनकी राज्य में लगातार रैली होने वाली है। अब आज की रैली से क्या कुछ हो रहा है ये तो सबको पता है, मगर कहानी थोड़ी आगे की है। बारह सात में प्रधानमंत्री मोदी एक महिला रैली को संबोधित करने वाले हैं। महिला रैली, पहले ये रैली 6 मार्च को होने वाली थी, अब ये विश्व महिला दिवस के दिन 8 मार्च को होगी। और आपको थोड़ा गणित बता देता हूं, बारह सात से ही सटे बशीरहाट से Trinamool कांग्रेस की नुसरत जहां सांसद हैं और बशीरहाट लोकसभा क्षेत्र में ही दोस्तों andeshkhali आता है। अब आप समझ लीजिए कि जो लोग राजनीतिक नफा नुकसान का गुना भाग करते हैं और महिला पर होने वाले दुराचार के मामले में भी, इसीलिए ये जो घटनाक्रम हो रहे हैं ना, ममता सरकार में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी andeshkhali की आदिवासी महिलाओं से बारह सात की रैली में मुलाकात भी करेंगे। और andeshkhali की इन आदिवासी महिलाओं ने, सच मानिए दोस्तों, तो MamataBanerjee को बैकफुट पर लाकर रख दिया है। MamataBanerjee के बाहुबली नेता शाहजहां शेख के खिलाफ इन महिलाओं का गुस्सा 9 फरवरी को फूट पड़ा था, जो एक दशक से दबा हुआ था। शाहजहां शेख ने न सिर्फ इन महिलाओं का यौन उत्पीड़न किया, बल्कि जोर जबरदस्ती करके उनकी खेती की जमीन को भी हड़प लिया। और MamataBanerjee जिस तरह से शाहजहां शेख को पिछले एक दशक से संरक्षण दे रही थी, जो आरोप है, उसने आदिवासियों के गुस्से में घी का काम किया। यहां तक कि MamataBanerjee इन आदिवासी महिलाओं के धरने और प्रदर्शन को बाहरी लोगों की साजिश बताती रही। ये अब किसी से छिपा नहीं है कि ममता सरकार किसी न किसी बहाने andeshkhali के गुनहगार को पिछले 55 दिनों से गिरफ्तार होने से बचा रही थी। लेकिन अचानक क्या हुआ? 28 फरवरी को परसों ही कोलकाता हाईकोर्ट ने MamataBanerjee की सरकार को फटकार लगाई कि सरकार एक व्यक्ति को गिरफ्तार क्यों नहीं कर पा रही है, और फिर आदेश दिया। जानते हैं, बड़ा गजब का आदेश था दोस्तों, हाईकोर्ट को देना पड़ा कि शाहजहां शेख को कोई भी गिरफ्तार कर सकता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ Bengalpolice, ED, CBI, जिसको मिले वो गिरफ्तार कर ले। और ये सुनते ही Bengalpolice की नींद टूट गई।
जाहिर है क्यों, जानते हैं क्यों दोस्तों? क्योंकि केंद्रीय एजेंसियों के हाथों से अगर शाहजहां शेख गिरफ्तार होंगे तो होगा क्या, इसीलिए उनसे बचाने के लिए Bengalpolice ने गिरफ्तार कर लिया। अब जरा सोचिए कि जिस व्यक्ति को 55 दिनों से गिरफ्तार नहीं कर पा रही थी वो अचानक कैसे गिरफ्तार में हो गया। अब यही नहीं दोस्तों, एक हफ्ते पहले मैं आपको Bengalpolice का हाल दिखाता हूं। पश्चिम Bengal के डीजीपी राजीव कुमार ने राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा से अपनी मुलाकात में कहा था कि शाहजहां शेख को गिरफ्तार करने का कोई ठोस सबूत पश्चिम Bengal की पुलिस के पास नहीं है। कैसे गिरफ्तार करें, कोई सबूत नहीं है। लेकिन अब लगता है कि Bengalpolice के पास सबूत मिल गया है, बहुत सारा सबूत मिला है। और वैसे आपको इस वीडियो को देखकर लगता है दोस्तों कि पश्चिम Bengalpolice उसे गिरफ्तार कर रही है या सिर्फ दिखावा है कि केंद्रीय एजेंसियों की गिरफ्त में शाहजहां शेख न चले जाएं, यही बचाने के लिए तो नहीं किया। आप सोचिए। वैसे 28 फरवरी के हाई कोर्ट के आदेश ने MamataBanerjee की सरकार में खौफ पैदा कर दिया है कि यदि शाहजहां शेख पश्चिम Bengal की पुलिस से पहले केंद्रीय एजेंसियों के हाथों में पड़ गया तो वो बुरी तरह से फंस जाएगी। यही नहीं, शाहजहां शेख को भविष्य में भी CBI और ED के हाथ में ना चला जाए, इसके लिए भी खेल किया गया है। राज्य की सीआईडी जांच बिठा दी गई है और कोशिश यही की जा रही है, जो समझ में आ रहा है दोस्तों, बड़ा खतरनाक खेल है कि जब तक सीआईडी जांच करेगी तब तक CBI ED तो बुला नहीं सकेगी। लेकिन कानून की पेचीदगियां तो अभी अदालत में जाकर सुलझ जाएंगी। मगर शाहजहां शेख का दोस्तों सारा मामला कोलकाता हाईकोर्ट पहुंचते ही एकदम फंस गया। क्या बातचीत हुई है कोलकाता हाईकोर्ट में, आप सुनेंगे तब आपको गंभीरता का एहसास होगा। शाहजहां के वकील ने हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस बैठे हुए थे, जानते हैं क्या कहा? Certain observations were made by your lordships against my client. Chief justice ने कहा, wonderful, we were waiting for you. बहुत बढ़िया, मैं तो आप ही का इंतजार कर रहा था। वकील ने फिर कहा शाहजहां शेख के, my lord, my anticipatory bail was pending. जमानत याचिका। अब चीफ जस्टिस ने कहा, mister counsel, this man has some 43 cases against him. बड़े ध्यान से सुनिए दोस्तों, mind you, now for next 10 years this man will keep you busy. You will have to handle all these cases till next 10 years at least. ये चीफ जस्टिस कह रहे हैं।
कि इतने केस हैं, 43 केस, अब तो आपको 10 साल तक पूरा माने काम मिल गया, आपको काम करते रहिए। ये चीफ जस्टिस को बोलना पड़ रहा, आप सोचिए। फिर वकील ने कहा, my lord, my anticipatory bail was rejected, I am arrested last night, I can not mention now before the regular bench of the high court, कि हमारा तो रिजेक्ट हो गया है। चीफ जस्टिस ने जानते क्या कहा, come on Monday, we have got no sympathy for that person, please come on Monday, not now. बोला इस आदमी के लिए कोई सिंपैथी नहीं है, अब आप सोमवार को आइए। यानी साफ है दोस्तों कि राजनीतिक रूप से ही नहीं, कानूनी रूप से भी shahjahansheikh MamataBanerjee सरकार के लिए गले की हड्डी बन गया है, जिसे न उगलते बन रहा है न ही निगलते। अगर shahjahansheikh को नहीं बचाया तो न सिर्फ भ्रष्टाचार के साम्राज्य का पर्दाफाश हो जाएगा, बल्कि मुस्लिम वोट बैंक भी छिटक जाएगा। यही तो खेल है ना। और इसी मुस्लिम वोट बैंक की वजह से उत्तर 24 परगना की जो रिपोर्ट आप देख सकते हैं, दो लोकसभा सीटों पर जीत मिलती है। ये दो लोकसभा सीटों की बात है दोस्तों, तभी तो महिलाओं पर इतना दुराचार होने के बाद भी जो आरोप है कुछ नहीं हुआ था कई दिनों तक। और आरोप यह है कि ममता सरकार की नाक के नीचे shahjahansheikh आदिवासियों की जमीन पर जबरदस्ती कब्जा करके मछली पालन करता था। आप इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट दिखा रहा हूं, आप देख लीजिए बड़े ध्यान से। सैटेलाइट इमेज के जरिए दिखाया गया है कि किस प्रकार shahjahansheikh ने आदिवासियों की जमीन पर कब्जा किया। एक एक तस्वीर देख लीजिए दोस्तों, कितने एकड़ पूरा andeshkhali. इस अवैध धंधे से उसने इतनी अकूत संपत्ति पैदा कर ली थी और इस धन के बल पर न सिर्फ उसने राजनीति को अपने कब्जे में कर रखा था, बल्कि आदिवासी महिलाओं का यौन शोषण भी करता था। धन, बाहुबल और राजनीति के गठजोड़ की गांठ shahjahansheikh था, जिसने पूरे क्षेत्र में ऐसा आतंक पैदा कर रखा था कि केंद्र की राशन और MNREGA योजनाओं का सारा पैसा वो अपने कब्जे में कर लेता था। और ED ने जो कहा है वो भी जानना चाहिए। ED ने ये कहा है कि shahjahansheikh दस हजार करोड़ के राशन घोटाले का सबसे बड़ी मछली है और इस मछली ने MamataBanerjee की राजनीति को शह और मात के खेल में उलझा दिया है। इसीलिए वो किसी तरह से इस मामले को फिलहाल दबाना चाहती है। MamataBanerjee को यह समझ में नहीं आ रहा है कि andeshkhali Nandigram और सिंगूर की तरह बनता जा रहा है। वो समझ रही हैं, ऐसा नहीं कि वो समझ नहीं रही हैं कि जैसे Nandigram और सिंगूर ने वामपंथ के किलों को ढा दिया, वैसे ही andeshkhali का असर होने वाला है। और तभी वो दोस्तों अपने नेताओं को सचेत कर रही है।
और MamataBanerjee लोकसभा चुनाव से ठीक पहले andeshkhali के मुद्दे पर घिर चुकी हैं। 8 मार्च को प्रधानमंत्री मोदी की andeshkhali की, andeshkhali के करीब जो महिला रैली होने वाली है उसने Trinamool कांग्रेस को हिला दिया है। अब बुआ MamataBanerjee पर यह असर हो रहा है तो उसे देखते हुए इनके भतीजे अभिषेक बनर्जी ने जनो गर्जना रैली करने का ऐलान किया है ताकि बुआ को कुछ तसल्ली तो मिले। और ये रैली कहां हो रही है? 10 फरवरी को कोलकाता के ब्रिगेड ग्राउंड में होगी दोस्तों। यानी मां माटी मानुष की राजनीति का दम भरने वाली Trinamool कांग्रेस आज Bengal विरोधी लहर का सामना कर रही है। MamataBanerjee को 180 डिग्री का यह बदलाव सिर्फ इसलिए देखना पड़ रहा है कि उन्होंने मुस्लिम तुष्टिकरण की अंध नीति के सामने आदिवासियों और महिलाओं के हित को अनदेखा कर दिया। तो कुल मिलाकर साथियों, पश्चिम Bengal में वामपंथ के गढ़ को MamataBanerjee ने 2011 में ध्वस्त तो कर दिया, लेकिन एक दशक से अधिक समय बीत जाने के बाद भी राज्य में उसी तरह बाहुबलियों का राज है। पश्चिम Bengal में वैसे ही बाहुबली है जैसे कभी इंडिया अलायंस के शासन में उत्तर प्रदेश में हुआ करते थे। जो लोग उत्तर प्रदेश में रहते हैं ना, और पहले से उनको पता है, लेकिन आज भाजपा के शासन ने प्रदेश को न सिर्फ बाहुबलियों से मुक्त कर दिया है, बल्कि लोगों को आर्थिक विकास करने का ठोस माहौल भी दिया है। और यही परिस्थिति आज Bengal की है। अगर लोग तुलना करते हैं ना, और मैंने भी आपको दिखाया दोस्तों, Bengal और उत्तर प्रदेश में किस प्रकार से कानून का राज कायम है, तभी आपको पता चलता है कि भाजपा के शासन होने का मतलब क्या है और इंडी अलायंस की पार्टियों के शासन होने का क्या मतलब है। और इसीलिए PMModi की रैली हो, हाई कोर्ट का ऑब्जर्वेशन हो या दूसरी टीमों का जाना हो, Bengal सरकार बुरी तरह से डरी हुई है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है दोस्तों कि आप कमेंट कीजिए, बताइए कैसा लगा। सारे पहलू को एक साथ समेटने का प्रयास किया है। साथ ही एक आपसे विनती करता हूं दोस्तों कि जिन लोगों ने HarishBurnwal music channel H B melody अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया, अगर आपने नहीं देखा है तो उस चैनल पर जाइए। कल एक और वीडियो मैंने अपलोड किया है, बहुत ही अच्छा गीत है, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। आप इस चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए ही, अगर नहीं किए उस चैनल पर भी जाइए, इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं और ज़रूर बताइएगा कि ये गीत कैसा लगा। और बाकी अपना प्रेम और स्नेह बनाए रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।